Digital Marketing में आप जैसे कदम रखेंगे तो आप इंटरव्यूज़ वगैरह देना चालू करेंगे, तो प्लीज़ इंटरव्यू देते समय इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें, जिस कंपनी में आप इंटरव्यू दे रहे हैं वो कंपनी रजिस्टर्ड ज़रूर हो, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ज़रूर हो, क्योंकि थोक के भाव में कंपनीज़ यहाँ पर भरी पड़ी है। आप किसी भी स्टेट में रहते हैं, आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं या फिर आप बैंगलोर या फिर मुंबई में रहते हैं, तो कई सारी कंपनी ऐसी है जो कि रजिस्टर्ड भी नहीं है। बस समझ लीजिए कि जो फ्रीलांसिंग वाली जो लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, अपने अंडर तीन चार लोगों को रख लेते हैं और उनसे काम करवाते हैं। तो फिर उनसे कोई भी फेक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको दे देते हैं और आप उसे, उसे जेन्युइन आप सर्टिफिकेट समझ लेते हैं और उसको लेके आप आगे अपनी, अपना जो करियर होता है, जर्नी होती है अपनी जॉब की, उसे लेके आप आगे बढ़ते हैं। बट इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, आप कहीं भी काम कर रहे हैं तो आप प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए। बैकग्राउंड चेक करना बहुत ज़रूरी है कि आखिर जो कंपनी है वो प्राइवेट लिमिटेड है या नहीं है। अगर प्राइवेट लिमिटेड नहीं है तो वो अभी तो आपको कोई अफेक्ट नहीं हो रहा, आपको Salary आपके टाइम से आ रही है, आपको कोई दिक्कत नहीं हो रहा। बट जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस उस कंपनी में आपको बढ़ बढ़ने लगेगा, समझ लीजिए आपने छः महीने, एक साल, दो साल उस कंपनी में काम कर लिया और उसके बाद आप स्विच करते हैं, आप किसी और कंपनी में जाते हैं, किसी एमएनसी कंपनी में जाते हैं, और जब बैकग्राउंड चेक होता है उस कंपनी का तो मालूम चलता है कि ऐसी कोई कंपनी तो एग्जिस्ट ही नहीं करती है, या फिर वो कंपनी तो बंद हो चुकी है और वो कोई कंपनी थी ही नहीं, वो तो बस इसी इसी तरह से इस तरह चार लोग अपनी कंपनी बना के काम कर रहे थे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आप Digital Marketing या software या किसी भी फील्ड में है, इस बात का बहुत ज़्यादा मतलब आप ध्यान रखिए, क्योंकि ये चीज़ें ना मैं देखा है देखा है मैंने। अब आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे आप अब्रॉड की तरफ आप मूव ऑन करते हैं, मतलब आप सोचते हैं कि चलो दुबई में काम करेंगे या फिर आप यूएसए कनाडा में काम करेंगे, तो आपका जब पूछा जाता है कि आप कैसी कंपनी में काम करते हैं, कौन सी कंपनी में काम करते हैं, उस कंपनी का नाम दीजिए, डिटेल्स दीजिए, तो वो कंपनी के आप डिटेल्स उनको देते हैं, तो वो वेरीफिक वेरीफाई करते हैं क्या ये कंपनी एग्जिस्ट करती है या इसका क्या टर्नओवर था कंपनी का और कितने एम्प्लॉय काम करते थे। तो ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड चेक होता है, ठीक है। और इन सब चीज़ों में अगर आप फेल करते हैं तो मतलब समझ लीजिए कि एक तरह से एक मतलब आपका दो साल बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। मेरा कहने का मतलब बस यही है। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिए, चाहे आप कहीं के कहीं भी आप किसी भी छोटे स्टेट्स में हैं, आप प्लीज़ जिस कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं उस कंपनी का प्रॉपर गूगल में डाल के देख लीजिए, या फिर उनसे कोई डॉक्यूमेंट मांग मांग लीजिए कि ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या नहीं है, या फिर वहाँ के एम्प्लॉय से पूछ लीजिए। कुछ भी कीजिए लेकिन वेरीफाई ज़रूर कर लीजिएगा। और दूसरी बात, कभी भी Salary कैश में मत लीजिएगा, अकाउंट क्रेडिट लीजिएगा, जिससे कि आपको ना ये मालूम चल जाए कि कंपनी ना लिस्टेड है।
ठीक है, क्योंकि जब बैंक अकाउंट खुलता है तो कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट वहाँ सबमिट करेंगे और जो ट्रांजैक्शन होगा वो लिखा हुआ आता है कि ये Salary है और आपके अकाउंट में क्रेडिट हो रहा है। ठीक है, तो किसी का ये कमेंट आया था तो मुझे लगा इस पर बात करना ज़रूरी है आप लोगों से भी। बाकी आज के लिए इतना रखते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अभी तक मेरे Vlog Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में छोड़ा है, जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो का लिंक भी जो न्यू वीडियो सीरीज़ थी स्पीति की वो मैंने आई बटन पर दिया है, वो भी जाके ज़रूर देखिएगा। बाकी आज के लिए इतना रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।